घरेलू सर्राफा बाजार में आज लगातार दूसरे दिन गिरावट का रुख नजर आ रहा है। आज सोने की कीमत में 220 से 300 रुप्ये प्रती 10 ग्राम तक की कमजोरी दर्ज की गई है। इस गिरावट के कारण ज्यादातर सर्राफा बाजारों में 24 केरेट सोना 72,590 रुप्ये से लेकर 72,740 रुप्ये प्रती 10 ग्राम के स्तर के बीच कारोबार कर रहा है। सोने में गिरावट आने के बावजूद चांदी के भाव में आज कोई बदलाब नहीं हुआ है। इस वजह से आज दिल्ली सर्राफा बाजार में चांदी 83,900 रुप्ये प्रती किलोग्राम के स्तर पर ही कारोबार कर रहा है। देश की राजधानी दिल्ली में 24 केरेट सोना आज 72,740 रुप्ये प्रती 10 ग्राम के स्तर पर कारोबार कर रहा है। जबकि 22 केरेट सोने की कीमत 66,690 रुप्ये प्रती 10 ग्राम दर्ज की गई। इसी तरह मुंबई में 24 केरेट सोना 72,590 रुप्य प्रती 10 ग्राम और 22 केरेट सोना 66,540 रुप्य प्रती 10 ग्राम के स्तर पर बिग रहा है जबकि चेन्ने में 24 केरेट सोने की रिटेल कीमत 73,520 रुप्य प्रती 10 ग्राम और 22 केरेट सोने की कीमत 67,390 रुप्य प्रती 10 ग्राम दर्ज की गई है इन प्रमुक शहरों के अलावा अहमदाबाद में 24 केरेट सोना आज 72,640 रुप्ये प्रती 10 ग्राम की कीमत पर और 22 केरेट सोना 66,590 रुप्ये प्रती 10 ग्राम की कीमत पर बिक रहा है इसी तरह कोलकाता में 24 केरेट सोना 72,590 रुप्य प्रती 10 ग्राम और 22 केरेट सोना 66,540 रुप्य प्रती 10 ग्राम के स्तर पर पहुचा हुआ है लखनओ के सराफा बजार में 24 केरेट सोना आज 72,740 रुप्ये प्रती 10 ग्राम के स्तर पर और 22 केरेट सोना 66,690 रुप्ये प्रती 10 ग्राम के स्तर पर बिक रहा है वही पटना में 24 केरेट सोने की कीमत 72,640 रुप्य प्रती 10 ग्राम हो गई है जबकि 22 केरेट सोना 66,590 रुप्य प्रती 10 ग्राम के स्तर पर बिख रहा है इसी तरह जैपुर में 24 केरेट सोना 72,740 रुप्य प्रती 10 ग्राम और 22 केरेट सोना 66,690 रुप्य प्रती 10 ग्राम के स्तर पर बिख रहा है देश के अन्य राज्यों की तरह करनाटक, टेलमगाना और ओरिसा के सर्राफा बाजार में भी सोने की कीमत में आज गिरावट आए है इन तीनों राज्यों की राजधानियों बेंगलूरू, हैद्राबाद और भुवनेश्वर में 24 केरेट सोना आज 72,590 रुप्य प्रती 10 ग्राम के स्तर पर कारोबार कर रहा है वही इन तीनों शहरों के सर्राफा बाजारों में 22 केरेट सोना आज 66,540 रुप्य प्रती 10 ग्राम के स्तर पर बिक रहा है